Hello commandos, welcome to the Biomentors classes online. और आज इस clear concept crash course series में मैं आपके पास twelfth NCERT based chapter biotechnology जो यूनिट है उसका सबसे फर्स्ट चैप्टर को मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। और यहां पर आपको ध्यान देना है कि 2020 और 2021 का जो पेपर है NEET का, उसमें जो है एक ample number of questions in chapter से पूछे गए हैं। ठीक है, डिफरेंट सेक्शंस पूरी बायोलॉजी के जो करीब हंड्रेड क्वेश्चंस फिफ्टी फिफ्टी जो है in section A and B करके रखा गया है। प्रोमिनेंटली जो है कुछ अच्छे क्वेश्चंस रेगुलर बेसिस पे इस चैप्टर से followed by the other part that is application of biotechnology, दोनों को मिक्सअप करके अराउंड एवरेज दस एक क्वेश्चंस आए हैं। तो यहां पर अब आपको इस बात पर ध्यान देना है कि अब हमें NCERT लाइनर, एक्सट्रैक्ट और बूस्टर, इन तीन बातों को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चंस को पिकअप करते हुए रिवाइज करना है। Now it's a clear concept revision crash course series में है, तो ध्यान रखिएगा कमांडोज। सबसे पहले मैं एक ब्रीफिंग करना चाहूंगा इस चैप्टर का बेसिक लेवल पे कि what are the promising question, कौन कौन से टॉपिक से जो है क्वेश्चंस बहुत ही वाइब्रेंट तरीके से पूछे गए हैं। तो मैं एक रैंडम एग्जांपल ले रहा हूं, टूल्स, अलग-अलग तरह के टूल्स इस्तेमाल होते हैं, एंजाइम्स और क्लोनिंग वेक्टर्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं। अगला है टेक्निक्स, टेक्निक्स में पीसीआर और जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्वेश्चन का एक बहुत अहम दायरा है। ओके कमांडोज, इस बात को ध्यान देना चाहिए कि NCERT पे क्या और कैसे लिखा हुआ है। फिर बायोरिएक्टर्स, यस कमांडोज, किस पर बात होगी? बायोरिएक्टर्स, दो तरह के bioreactors, stirrer and sparge stirrer के बारे में बात की है, उनमें क्या डिफरेंस है और एक बायोरिएक्टर की क्या खूबी होनी चाहिए, इस तरह से क्वेश्चन वैल्यू बेस्ड पूछा जा सकता है। अब मेरा कहने का मतलब है कि अब आप जैसी NCERT पढ़ते हैं, लाइन टू लाइन क्वेश्चंस कैसे पिकअप हो सकते हैं, चलिए इस बात को ध्यान में रखते हुए हम शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहला पॉइंट NCERT का इस बात से शुरू होता है ट्रेडिशनल और मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी को कंपेयर करते हुए। ठीक है, किचन टेक्नोलॉजी, घर में बना हुआ दही भी कहीं ना कहीं एक प्रोडक्ट है, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट है, किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बायोलॉजिकल नेचुरल एबिलिटी का। क्लियर, लैक्टोबैसिलस ग्रुप के जो है मेंबर्स का इस्तेमाल करते हुए जो है उनको मौका देके दूध से जो है दही बनने का प्रोसेस, घर में किचन टेक्नोलॉजी भी एक तरह का ट्रेडिशनल बायोटेक्नोलॉजी है। तो उसमें और आज के मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में क्या अंतर है, इस बात को क्लियरली डिफाइन करते हुए चैप्टर शुरू होता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन NCERT से इस बात को लेकर हो सकता है कि सबसे बेहतरीन डेफिनेशन बायोटेक का जो माना गया है European Federation of Biotech. Yes commandos, गौर करिएगा, European federation of biotechnology ने किस तरह से बायोटेक्नोलॉजी को डिफाइन किया, जिसमें ट्रेडिशनल और मॉडर्न बायोटेक दोनों का एक बेहतरीन मिक्सचर उस डेफिनेशन में सामने आता है। क्लियर? तो ये वो लाइन है, the integration of natural science and organism cells parts thereof molecular analogues. किसी भी जीव का, किसी भी ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल इस रूप से किया जाए कि उससे हम किस प्रकार से मानव सभ्यता, मैनकाइंड को सर्विसेज दे सके क्वांटिटी और क्वालिटी के साथ। इस बात का ध्यान में रखते हुए ये डेफिनेशन दी गई है। ये सबसे पहला क्वेश्चन इस चैप्टर का है कमांडोज। चलिए आगे बढ़ते हैं कि अब मॉडर्न बायोटेक किस पर और कैसे आधारित है। दो बातें सामने आती है जो कि आप देख सकते हैं मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के दो कोर टेक्निक्स है। अगला प्रश्न जो है the other question, the two core techniques, एक है जेनेटिक इंजीनियरिंग, दूसरा है बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग। अब इसमें कहना यह है कि जो बेसिक उद्देश्य है कि एक ऐसा जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जीएमओ को तैयार कर लेना, changed phenotype of the host organism, मन चाहा हमारा वो ऑर्गेनिज्म जो कि एक ऐसा फिनोटिपिक एक्सप्रेशन शो करेगा जिससे कि हम कोई फायदा ले सके, एनहांस कर सके हमें हमारे कमर्शियल एस्पेक्ट पे। तो अब उसके लिए क्या करना कि उसमें जो डीएनए, उसके फिनोटाइप को कौन तय करता है, उसका जेनेटिक मटेरियल। आज हम उसको मैनिपुलेट, टेलरिंग करने की क्षमता रखते हैं। जेनेटिक इंजीनियरिंग एक ऐसा औजार है, टेक्निक है जिससे हम किसी भी ऑर्गेनिज्म के अनुवांशिक जो जेनेटिक मटेरियल है उसको कहीं ना कहीं मैनिपुलेट करते हुए उससे हम हमारे लायक बना लेते हैं जिससे कि वो हमारे लिए काम कर सके। क्लियर? ये सबसे पहला पॉइंट है। लेकिन अगला है कि अब वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है, उसका जो भी बिहेवियर है वो कंट्रोल्ड कंडीशंस में करेगा, नेचर में नहीं करेगा उसका वो बिहेवियर। अब वो कंट्रोल्ड कंडीशंस और गिवन एनवायरनमेंट देना भी बायोटेक्नोलॉजी, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के सिक्के का दूसरा पहलू है, सिक्के का दूसरा पहलू है। तो वही बात यहां पर लिखा है कि maintenance of sterile condition, ambience for growth, pH, temperature, जो भी उसको चाहिए न्यूट्रिएंट, जिससे कि वो बेहतरीन से बेहतरीन तरीके से जो है अपने आप को एक्सप्रेस कर सके। क्लियर? तो that process, that that science, वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग का इस्तेमाल करके एक ऐसा एम्बिएंट, इस तरह का वातावरण जो कि हमारे होस्ट ऑर्गेनिज्म जिसे हमने तैयार किया है हमारे मनोवंचित तरीके से, वैसा ही वो व्यवहार करे। ठीक है, तो ये इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन चैप्टर से ऐसे बन सकता है। चलिए कमांडोज आगे बढ़ते हैं कि बात आती है ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन और बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी से पहले भी ऐसे सारे तरीके थे कि अलग-अलग प्लांट्स और एनिमल्स की ब्रीडिंग करते हुए सुपीरियर क्वालिटीज कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ हम सुपीरियर ब्रीड को लाने का मनचाहा तरीका अपनाते थे। लेकिन उसमें और आज के मॉडर्न बायोटेक में क्या बेसिक डिफरेंस है और जो भी वो डिफरेंस है वो हम हासिल कैसे करते हैं, क्या हमारे पास ऐसे औजार है, क्या हमने विकसित कर लिया है और क्या टेक्निक्स है, यही पूरे चैप्टर में डिस्कस किया गया है। तो कमांडोज क्वेश्चंस भी इसी तरह से रहेंगे। क्लियर? तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है। जो भी नया ब्रीड प्लांट्स एनिमल्स के बनते हैं उसमें, उसमें मनोवांछित अनुवांशिक पदार्थ के साथ कभी-कभी अनचाहा undesirable gene, undesirable gene along with desirable gene, मनोवांछित जीन जो हम चाहते हैं उसके अलावा भी कुछ अनचाहे जीन्स आ जाते हैं जिन्हें रोका नहीं जा सकता। यही चीज मॉडर्न बायोटेक में आज जीन क्लोनिंग और ट्रांसफर से संभव है कि केवल, केवल हम, हम जो जीन चाहते हैं सिर्फ डिजायरेबल जीन ही जो है हमारे मनोवांछित मेजबान जीव के शरीर में, होस्ट ऑर्गेनिज्म के शरीर में जाएगा। Yes, that's the point. Isolate and introduce only one set of desirable genes, जिसमें अनडिजायरेबल जीन नहीं जाएगा मॉडर्न बायोटेक में। तो अब अगर ये संभव है तो क्लोनिंग और जीन ट्रांसफर करने के लिए कुछ आवश्यकताएं होती है। There are some needs. अगला क्वेश्चन ऐसे बनेगा कमांडोज कि ऐसा कैसे संभव है कि जिस जीन को हम होस्ट में एंटर कर रहे हैं वहां जाकर वो अपने आप को पहले एक्सप्रेस कर सके, उसका हिस्सा बन सके, क्या ये संभव है? हां, ये संभव है यदि, यदि स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस ओरी, origin of replication, ori site मौजूद होना चाहिए जिसकी जिम्मेदारी इनिशिएटिंग रेप्लिकेशन, और ये साइट इस काम को, किस काम को, alien DNA, passenger DNA, foreign DNA, जैसा आप कह लीजिए मनोवांछित हमारा gene of interest alien DNA, वो वेक्टर डीएनए के साथ लिंक करके, तो दो बातें आती हैं, वेक्टर क्या है, किस डीएनए को आप वेक्टर कहते हैं, क्यों कहते हैं, उसकी क्या प्रॉपर्टीज हैं, और हम कैसे हमारे मनोवांछित जीन को ही सिर्फ निकाल सकते हैं, उसके लिए भी तो हमारे पास कुछ औजार होना चाहिए जो केमिकल लेवल पे कटिंग का काम करे। मैं आता हूं कमांडोज अगले क्वेश्चन पर, लेकिन बात आती है कि यह फंडामेंटल आज के मॉडर्न बायोटेक का है कि जीन ऑफ इंटरेस्ट को हम एक वेक्टर डीएनए में लिंक करके एक ऐसा डीएनए जिसके पास ओरी साइट है जो ये संभव बनाता है, पॉसिबल बनाता है कि एक न्यूली होस्ट बॉडी के अंदर भी जाकर हमारा डिजायर्ड जीन क्या करेगा। यस, यही बात लिखा है, must have origin of replication, जिससे कि वो रेप्लिकेट करके मल्टीपल कॉपीज बनाए। यही परिभाषा होती है, this is the definition of gene cloning. वो होस्ट के अंदर जाकर अनेक असंख्य, है ना, हाई नंबर ऑफ कॉपीज तैयार कर सके। क्लियर?
अब अगला, अगला क्वेश्चन कि ऐसा पहली बार किसने किया? First artificial recombinant DNA, R DNA किसने और कैसे बनाया था? तो अगला question GK based, the first rDNA linking gene with encoding antibiotic resistance. गौर करना कमांडोज, मैं क्या कह रहा हूं, linking gene encoding antibiotic resistance with, with क्या? Native plasmid of Salmonella typhimurium. ठीक है, सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम से जो है प्लाज्मिड लेकर उसके अंदर जो प्लाज्मिड है इज अ नेचुरल वेक्टर, उससे जो है किसको अटैच किया गया? Antibiotic resistant gene. Clear? Antibiotic resistance gene जो है उस वेक्टर के साथ, वेक्टर जो कि सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम से लिया गया, क्लियर, उससे तैयार किए हुए आरडीएनए को, ठीक है, किसमें इंसर्ट किया गया? ई कोलाई। और इसके लिए cutting of DNA at specific location by restriction enzyme. फिर आरडीएनए टेक्निक क्या होता है? Cut piece of DNA, linked plasmid DNA. सही बात है, मनोवांछित जीन ऑफ इंटरेस्ट को कट किया, प्लाज्मिड डीएनए के साथ लिंक किया। ये स्टेप था फर्स्ट आरडीएनए टेक्निक को तैयार करने में। आरडीएनए विथ डीएनए लाइगेज, कैसे जोड़ा? डीएनए लाइगेज, और उससे बना रिकॉम्बिनेंट डीएनए। तो rDNA is equal to, rDNA क्या होता है? Is equal to F DNA, F DNA plus vector DNA. सही बात है, rDNA is equal to F DNA plus vector DNA जो है बनाया गया। Okay, plasmid DNA act as a vector to transfer piece of DNA attached to it. और फिर जब उसको ई कोलाई में एंटर किया, वहां जाकर उसने अपने आप को मल्टीपल कॉपीज बनाई, इसी को हम कहते हैं क्लोनिंग। क्या कहते हैं? क्लोनिंग। तो ये था चैप्टर का इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन। सीखने के बाद डेफिनेशन, ध्यान दीजिएगा कमांडोज, डेफिनेशन, जेनेटिक इंजीनियरिंग और बायोकेमिकल प्रोसेसेस इंजीनियरिंग का क्या लाभ होता है, क्या फायदा है हमारे बायोटेक का, मॉडर्न बायोटेक का ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन। अगला क्वेश्चन ये बन सकता है जो मैंने आपको अभी अभी बताया कि सिर्फ डिजायरेबल जीन ही हमारे होस्ट के अंदर जाएगा, अनडिजायरेबल जीन की कोई जगह नहीं है। लेकिन अर्लियर ट्रेडिशनल टेक्निक्स में जो है डिजायरेबल के साथ कुछ अनडिजायरेबल जीन भी आ जाते थे। पहला अगला क्वेश्चन जो अभी अभी मैंने डिस्कस किया वो ये कि कौन स-, जो है सबसे पहली बार उन्होंने जो है फर्स्ट जो है आरडीएनए बनाया, that is Stanley Cohen and Herbert Boyer 1972। उन्होंने कैसे बनाया, उन्होंने कौन से जीन को एफडीएनए की तरह लिया, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स, उन्होंने प्लाज्मिड जो है नेटिव प्लाज्मिड किससे लिया, सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम से। तो प्लाज्मिड के अंदर उन्होंने हमारे एफडीएनए को जोड़ा और आरडीएनए तैयार। क्लियर? तो आरडीएनए को तैयार करने के लिए लाइगेज एंजाइम चाहिए, एफडीएनए को काटने के लिए, वेक्टर डीएनए को काटने के लिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम चाहिए। ये सब भी डिस्कवर्ड हो चुके थे बाय that time. Clear? लेकिन इनका इस्तेमाल करके पहला आरडीएनए ऐसे बना था।
क्लियर? तो ये था क्वेश्चन का पहला दायरा, यहां से आ सकता है। अब आगे बढ़ते हैं। यस कमांडोस, फाइनली अभी जो पूरा तरीका बताया कि डीएनए को कट करना, वेक्टर डीएनए से जोड़ना और फिर आरडीएनए तैयार करके उसको होस्ट में इंट्रोड्यूस करा के मल्टीपल कॉपीज बनाना। लेकिन कहने का मतलब है कि what is the basic step of genetically modifying organism? Three basic step. Identification of DNA with desirable gene. सबसे पहले तो gene of interest, F DNA alien DNA को पहचान करके आप तय कर ले। ओके, फिर introduction of the identified DNA into the host. जिस डीएनए को आपने आइडेंटिफाई किया, जीन ऑफ इंटरेस्ट आपने तय कर लिया, उसको होस्ट में प्रवेश कराया किसी वेक्टर मॉलिक्यूल के through. Yes, correct. And then maintenance of introduced DNA into the host. अब वो इंट्रोड्यूस्ड डीएनए होस्ट के अंदर जाकर मल्टीपल कॉपीज बनाए, एक्सप्रेस करे, इसके लिए जो है हम उसको बिल्कुल वेल टू do जो है एनवायरनमेंट दे और वो अपने आप को एक्सप्रेस कर सके। तो all the three statements are correct, which are the three basic step. इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है। ओके कमांडोस, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अगला question, restriction enzymes. Restriction enzymes 1963 में सब, सबसे पहले जो डिस्कवर हुए दो तरह के एंजाइम, और ये एंजाइम मैकेनिज्म जो है जो डिस्कवर हुए थे ये प्रोकैरियोट्स के, जो प्रोकैरियोट्स में, उन प्रोकैरियोट्स में जो है ये डिफेंस मैकेनिज्म, बैक्टीरिया वगैरह में ये उनका डिफेंस मैकेनिज्म है। क्यों? क्योंकि अक्सर बैक्टीरिया में जो है ट्रांसफॉर्मेशन से या वायरल अटैक से जो है डीएनए एक्स्ट्रा एंटर कर जाता है और वो उनका हिस्सा बनके उनके जेनेटिक मटेरियल को इनकॉर्पोरेट करके नुकसान पहुंचा सकते हैं, जैसे बैक्टीरियोफेज का अटैक। तो नेचर में ऑलरेडी इस तरह का मैकेनिज्म, इसको कहते हैं रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन मैकेनिज्म। रेस्ट्रिक्ट शब्द का मतलब होता है कि किसी भी फॉरेन डीएनए को बैक्टीरिया अपने अंदर जो है पनपने ना देना, इंटीग्रेट ना होने देना, उससे पहले उसकी पहचान करके उसके टुकड़े टुकड़े कर देना। तो ऐसे दो एंजाइम्स, लेकिन ये जो एंजाइम्स हैं ये तो खुद बैक्टीरिया के भी डीएनए को तोड़ सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि मैंने कहा there are two enzymes, methylase and and restriction endonuclease. ठीक है, एक क्या करता है, restrict the growth of bacteriophage, है ना, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। दो एंजाइम्स की प्रणाली है उसमें, टू एंजाइम्स आइसोलेट हुए थे फ्रॉम the E coli. पहले एंजाइम का क्या काम है, द फर्स्ट रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज. आ रही मेरी बात समझ में कमांडोज? मिथाइलेटेड ग्रुप, ध्यान रखिएगा कि मिथाइलेटेड ग्रुप को जो है जोड़ देते हैं, जिससे बैक्टीरिया खुद को बचा लेते हैं, और उसके अलावा अगर सेल के अंदर कोई दूसरा फॉरेन डीएनए होगा तो वो कट हो जाएगा। ये वो मैकेनिज्म था। तो सबसे पहला रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज है ना, हिंड टू डिस्कवर्ड हुआ। रिकॉग्निशन सीक्वेंस जो है वो सिक्स बेस पेयर, ध्यान रखिएगा छह बेस पेयर का वो रिकॉग्निशन सीक्वेंस था जिसको वो काटेगा। क्लियर? रेस्ट्रिक्शन साइट जिस पर जो है ये एंजाइम कट करेगा। तो first restriction endonuclease Hind two, वो जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस वो जिसकी पहचान करके डीएनए को कट करता है वो छह बेस पेयर के लेंथ का है। क्लियर? प्रेजेंटली तो पहले के बाद हिंड टू है ना, that is Haemophilus influenzae strain D second type, ठीक है, हिंड डी टू जिसको हम कहते हैं। क्लियर? 900 रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, ये क्वेश्चन आ सकता है, करीब दो सौ टू थर्टी स्ट्रेन से भी ज्यादा बैक्टीरिया से हमने टिल डेट 900, ध्यान रखिएगा कमांडोज, क्या कहा मैंने, ये फिगर, ये जीके बेस्ड क्वेश्चन, ये डेटा क्वेश्चन बन सकता है कि प्रेजेंटली जो है हमने कितने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम डिस्कवर कर लिए, 900 from 230 different bacterial strain, type 1 type 2 ऐसे करके। क्लियर? अगला क्वेश्चन कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, यस कमांडोज, अब अगला क्वेश्चन ये आ सकता है कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का जो नॉमेनक्लेचर, उनका नामकरण कैसे होता है, उसके क्या नियम है। अगला क्वेश्चन ये है। तो इसमें आप देख सकते हैं जो फर्स्ट लेटर है वो जीनस और नेक्स्ट टू लेटर जो है, जैसे सपोज इको आर वन में ई एस्चेरिचिया और सीओ मतलब कोलाय। क्लियर? जबकि रोमन नंबर जो है वो बताता है कि वो किस सीक्वेंस में जो है बैक्टीरिया से आइसोलेट हुआ था, order in which the enzyme was being isolated from the, और आर जो है वो स्ट्रेन बताता है। क्या बताता है? Strain, species name of prokaryotic cell from which the enzyme has been extracted, और आर जो है वो स्ट्रेन बता रहा है, कैपिटल लेटर में जो तीसरा लिखा हुआ है। फर्स्ट लेटर जीनस नेम, दूसरे दो लेटर स्पीसीज नेम, तीसरा जो बैक्टीरिया का स्ट्रेन, और रोमन लेटर क्या बताता है? रोमन लेटर क्या बताता है? यस कमांडोस, रोमन लेटर बताता है उसका sequence of isolation from the same bacteria. इस तरह से आपको याद रखना है। वैसे इको are to जो है ई कोलाई are to forty five से जो है डिस्कवर्ड है। क्लियर? तो ये क्वेश्चन ये भी आ सकता है, मतलब पॉइंट भी नोटेड, बिल्कुल ऐसे दिमाग में क्लियर रखिएगा। जो है अगला क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के नॉमेनक्लेचर, नामकरण का जो तरीका है उसके नियम अनुसार क्वेश्चन आ सकता है। ओके, अगला देखिए, restriction enzymes class nucleases. Restriction enzyme खुद बहुत अलग अलग तरह के होते हैं, क्योंकि वो तो डीएनए आरएनए पे काम करते हैं, तो उनको nucleases, group of enzyme nucleases कहते हैं। अब वो दो तरह के होते हैं, एक्सोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस। एक्सोन्यूक्लियस वो है जो किसी भी सीक्वेंस में जो टर्मिनल एंड्स होते हैं वहां से तोड़ते हुए एक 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 सिंगल किसी भी एक एंड से, from any end of the DNA, एक एक टर्मिनल एंड से जो है एक एक न्यूक्लियोटाइड को तोड़ते हुए आते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल नहीं होता है।
इसका इस्तेमाल आरडीएनए टेक्निक जेनेटिक इंजीनियरिंग में नहीं होता है। अब आता है endonuclease, cut at specific position. खुद एंडोन्यूक्लियस तीन टाइप के होते हैं, type 1, type 2, type 3। Type 1, type 2, type 3। इन तीनों में से कौन इस्तेमाल होता है एज रेस्ट्रिक्शन एंजाइम बायोटेक्नोलॉजी में? आंसर होगा टाइप 2 एंडोन्यूक्लियस। टाइप 2 एंडोन्यूक्लियस जो एक बहुत ही specific position within the DNA उसकी पहचान करता है, पहचान करता है और फिर कटता है, है ना, कट भी करता है। ये उसकी खासियत है। इन प्रेजेंस ऑफ डिफरेंट जो भी है बफर सॉल्यूशन, ये उसका काम का तरीका है। ध्यान रखिएगा, endonuclease cut the specific, not only recognise it then cut it also proper. अब पहचान करने की जो उसकी एबिलिटी वो किस बेसिस से, जो रेस्ट्रिक्शन सीक्वेंस है उसकी क्या खास प्रॉपर्टी है जिससे कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो है उनकी पहचान करके उनको कट कर सके। That's the question. I repeat कि जो रेस्ट्रिक्शन सीक्वेंस है, जो स्पेसिफिक सीक्वेंस है, उसकी ऐसी क्या प्रॉपर्टी है, दैट्स द क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है, palindromic sequence, sequence of special base pair, एक ऐसा जिसको दोनों एंड से, ठीक है, ऐसे opposite, opposite, that is 3 dash 5 dash 3 dash 5 dash, जो एंड्स होते हैं ऑपोजिट एंड पे रीडिंग करेंगे तो they are, है ना, they are palindromic sequence, left to right, right to left जो है सेम लेटर सीक्वेंस होगा, है ना। अंग्रेजी का शब्द होता है पैलिंड्रोमिक वर्ड्स। क्या होता है? Palindromic words. उसी तरह से ये सीक्वेंस फॉलो करते हैं anti parallel to each other. जैसे कि उदाहरण के लिए जी ए ए टी, है ना, जी ए ए टी टी सी, तो वापस यहां से देखिए, अब ये 5 डैश 3 डैश एंड है, तो यहां से फिर से देखिए 5 dash 3 dash end, G A A T T C, दोनों एंड से जो है ये इक्वली दे कैन बी, मतलब सेम रिपीटेड सीक्वेंस में रहते हैं। ऐसे सीक्वेंसेस को कहते हैं palindromic sequence. Sequence of base pair read same on the two strands when orientation of reading is kept same. Orientation of reading मतलब 5 से, है ना, 5 डैश से 3 डैश और फिर वापस 5 डैश से 3 डैश, आपको सीक्वेंस की रीडिंग दोनों तरफ से सेम आएगा, right to left, left to right. ये सबसे बड़ी पहचान होती है रेस्ट्रिक्शन सीक्वेंस, जिनकी पहचान वो एंजाइम करते हैं और पर्टिकुलर स्पेसिफिक तरीके से कट करते हैं। चलिए, restriction enzymes cut strands of DNA little, question ये आ चुका है कमांडोज, ये क्वेश्चन आ चुका है एज सच लाइन कि ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स अपनी कटिंग कैसे करते हैं, strand of DNA little away, away from the centre, centre से थोड़ा सा, है ना, हटकर कट करते हैं दोनों तरफ से, और फ्लैंकिंग सीक्वेंस लटकन के साथ स्टिकी एंड्स बनाते हैं। क्लियर? तो वही बात लिखा हुआ है यहां पर, from the centre of palindromic site but between same two bases of the opposite strand. बिल्कुल ऐसे के ऐसे ही याद करना है आपको कि ये सही स्टेटमेंट है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की फंक्शनिंग ऑफ कटिंग को लेकर। क्वेश्चन ऐसे तो पूछेंगे, what is correct regarding the cutting action of restriction enzyme of a sequence. किसी भी सीक्वेंस को कट करने के किस नियम से संबंधित सही स्टेटमेंट दिया है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछेंगे, तब आपको यही लाइन याद रखना है। ओके कमांडोज, चलिए आगे हम डायग्राम से देखते हैं जैसा मैंने बताया। अब आप देखिए ये सीक्वेंस क्लियर, ये सीक्वेंस देखिए आप, ये वेक्टर डीएनए है और ये फॉरेन डीएनए, दोनों के एंड्स, तो इनको कैसे काटेगा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आके की। अब आप देखिए sticky ends, sticky ends, centre से थोड़ा हटकर यहां कट किया और सेंटर से हटके थोड़ा यहां कट किया। See this is the diagram. तब जाकर इनके ऐसे फ्लैंकिंग स्टिकी सेगमेंट्स बने। ठीक है, क्या बना यहां पर देख सकते हैं आप, एवरीवन क्लियर। और तब जाके ये दोबारा जुड़ेंगे रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने के लिए। क्या बनाने के लिए? Recombinant DNA. तो व्हाट इस डायग्राम से, इस डायग्राम से क्या याद रखना है, द कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस या the sequence of the ends, the sequence of the ends किसके, फॉरेन डीएनए का और वेक्टर डीएनए के जो सीक्वेंस है एंड्स के, वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होने चाहिए। और ये कॉम्प्लीमेंट्री कैसे होंगे? जब वो सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट होंगे। सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से क्यों कट होंगे? क्योंकि वो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जिस सीक्वेंस को पहचान करते हैं वो सीक्वेंस होता है पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस, जिस पर ये एंजाइम जब काम करते हैं तो इस तरह से स्टिकी एंड से कटते हैं, जिससे कि डीएनए लाइगेज उनको बिल्कुल स्पेसिफिकली कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग के साथ जोड़ सके। आई बात सबको समझ में? यस, इस डायग्राम से यह भी सीखने वाली बात है। क्लियर? तो ध्यान दीजिएगा, restriction enzymes are a tool, biotech के टूल हैं, और वो कैसे टूल है? मॉलिक्यूलर सीजर कहलाते हैं, मॉलिक्यूलर ग्लू कहलाते हैं। कौन मॉलिक्यूलर सीजर कौन कहलाता है? Restriction enzyme. मॉलिक्यूलर ग्लू कौन कहलाता है जो चिपकाने का काम करता है? DNA ligase. क्लियर? तो टेलरिंग स्पेसिफिक बिल्कुल तरीके से शेप में काटेंगे जिससे कि वो कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग लाइगेशन के दौरान कर सके जब डीएनए लाइगेज एक्शन करते हैं। तो ये आपको सबसे पहला tool, enzymatic tool of R DNA technology किसके बारे में? Are, that is restriction endonuclease. खुद जो कि एक तरह का एंडोन्यूक्लियस है, ऐसे तो बहुत सारे एंडोन्यूक्लियस होते हैं, लेकिन टाइप टू कौन सा एंडोन्यूक्लियस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की तरह जेनेटिक इंजीनियरिंग में लेबोरेटरी में इस्तेमाल होता है? आंसर होगा that is type two. Clear?
Overhanging stretches, sticky ends on each strand form hydrogen bond. जुड़ते समय कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए काउंटर पार्ट जो जुड़ते हैं तो डीएनए लाइगेस किस तरह के बॉन्ड से उनके स्टिकी, स्टिकी एंड कहते ही क्यों है उसको, क्योंकि उसके complementary counter part hydrogen bonds टूटे हुए रहते हैं। ये भी क्वेश्चन है। ओके कमांडोस, यही बात यहां पर बताई गई है, ध्यान से देखिए। Sticky ends on each strand form hydrogen bond with the complementary cut counterpart. Complementary counterpart आपस में जो है जुड़ते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड से। और DNA ligase facilitate, DNA ligase को कौन सा, मतलब कहने का मतलब है क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा कि जब भी लाइगेशन होता है तो फिर ये जो आपस में स्टिकी एंड्स जुड़ते हैं किस बॉन्ड की मदद से? आंसर होगा हाइड्रोजन बॉन्ड। किसकी मदद से? Hydrogen bond. तो यही stickiness of the ends facilitates action of DNA ligase, क्योंकि डीएनए लाइगेस हाइड्रोजन बॉन्ड्स को आपस में जोड़ते हैं। Clear? Restriction endonuclease form recombinant molecules of DNA composed of DNA from different sources. NCERT में एक प्रेजेंटेशन बना है, मैं अभी इस लाइन को उस पर अप्लाई करके आपको बताऊंगा। बात तो सही है, दो अलग-अलग ओरिजिन के डीएनए को जो है पहले तो वो क्या कर देते हैं, कट कर देते हैं, फिर जोड़ते हैं। क्लियर? तब जाके ना रिकॉम्बिनेंट डीएनए तैयार होगा। Sticky ends complementary to each other when cut by same restriction enzyme. हमेशा जेनेटिक इंजीनियरिंग में फॉरेन डीएनए, ये मैं बात पहले भी बता चुका हूं, जीन ऑफ इंटरेस्ट और वेक्टर डीएनए को कैसे कट करेंगे? सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से, तभी तो वो कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंसिंग आएगी जुड़ने के लिए। यही बात यहां पर लिखा हुआ है, sticky ends complementary to each other when cut by same restriction enzyme join together end to end by DNA ligase, तभी तभी दो डीएनए एंड्स को जोड़ पाएगा जब सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से जो है एलियन डीएनए और वेक्टर डीएनए को कट किया गया है, तभी वो उस कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस के काउंटर पार्ट का हाइड्रोजन बॉन्डिंग से डीएनए लाइगेज उसको जोड़ पाएगा। These are all correct statement. मतलब मैं आपके सामने NCERT से ये सारे पॉइंट्स रीड करते हुए जैसे जैसे आगे बढ़ रहा हूं, कमांडो सब लोग ध्यान दीजिए कि किस तरह से क्वेश्चंस पुटअप किए जाएंगे। कि जो स्टिकी एंड्स है वो स्टिकी एंड्स इसलिए है क्योंकि वो सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट हुए थे। क्वेश्चन बनाइए ना कमांडोज, हम सिर्फ ऐसा नहीं कि मैं आपके सामने सिर्फ रीडिंग कर रहा हूं। स्टिकी एंड्स होना क्यों जरूरी है? क्योंकि वो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है, इनकी पहचान रेस्ट्रिक्शन एंजाइम और सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से एफडीएनए को भी और किसी भी सोर्स से कट करते हैं, वो एक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जिससे कटेगा उसी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से हम हमारे वेक्टर डीएनए को, तभी तो कॉम्प्लीमेंट्री काउंटर पार्ट आएंगे और डीएनए लाइगेज उनको हाइड्रोजन बॉन्ड से दोबारा लाइगेशन में जोड़ पाएंगे। ठीक है, ओके कमांडोज, चलिए तो देखिए यहां पर फॉरेन डीएनए, वेक्टर डीएनए, दोनों को, दोनों को सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट किया। ये देखिए यहां पर एरो बना के, तभी तो ये सीक्वेंस, यहां का सीक्वेंस और यहां का सीक्वेंस कॉम्प्लीमेंट्री आएगा। फिर लाइगेशन से ये रहा रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बना, ये रहा पूरा रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल जहां पर ये रहा फॉरेन डीएनए, और फिर उसको जो है होस्ट के अंदर अलग-अलग तरीके से इंट्रोड्यूस करते हैं। एक तरीका है ट्रांसफॉर्मेशन। क्या करना? ट्रांसफॉर्मेशन, नेकेड डीएनए मॉलिक्यूल को अपटेक करना, हमारा होस्ट उसको अपटेक कर लेगा अपने पोर से, लेकिन उसके लिए उसको हम ट्रीटमेंट देते हैं, लायक बनाते हैं, कॉम्पिटेंट बनाते हैं। क्लियर कमांडोस? तो इस डायग्राम से अभी-अभी जो मैंने पॉइंट्स आपको समझाया वो साबित हो रहा है कि देखिए वेक्टर डीएनए है और ये रहा फॉरेन डीएनए, दोनों को एक ही रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से स्पेसिफिकली कट किया जाता है, तब जाके जो कॉम्प्लीमेंट्री स्टिकी एंड्स बनेंगे और डीएनए लाइगेज के फंक्शन को आसान बनाएंगे। क्लियर? ओके कमांडोस, चलिए आगे बढ़ते हैं। Cutting of DNA by restriction endonuclease, fragments of DNA separated by gel electrophoresis. अब भाई ये रहा मिक्सचर, कमांडोज गौर करिएगा, टेस्ट ट्यूब के अंदर हमारे, हमने हमारे जेनेटिक मटेरियल को कट किया, ऐसे बहुत सारे टुकड़े बने, ऐसे बहुत सारे टुकड़े बने। अब क्वेश्चन ये है ओके कमांडोज कि मान के चलिए ये रहा मेरा एफडीएनए, ग्रीन कलर का जो है ये एफडीएनए है। अब आपको बोर्ड पे तो ये कलर से ऐसा दिख रहा है, लेकिन लैब में तो दिखता नहीं है, तो ये तो बहुत सारे फ्रेगमेंट्स है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के कटिंग से तैयार हुआ, लेकिन एफडीएनए हमारा ये है, हमें ये चाहिए। तो इस पूरे fragment, mixture of DNA fragments में से हमारे डिजायर्ड इंटरेस्ट ऑफ जीन को सेपरेट करने के तरीके को हम कहते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, जिसमें क्या करेंगे, DNA fragments negatively charge, DNA negatively charge होते हैं, एक जेल तैयार करते हैं सरफेस ऐसा, उसमें ऐसा वेल्स होते हैं, वेल्स मौजूद होते हैं, ऐसे वेल्स मौजूद होते हैं, और डीएनए खुद कैसा होता है, नेगेटिवली चार्ज। तो जो कैथोड एंड है, कैथोड एंड होता है नेगेटिवली चार्ज, वहां लोड कर देते हैं, और सेम, सेम इलेक्ट्रिक चार्ज होने के कारण वो रिपल, वो रिपल कर करके एनोड की तरफ, एनोड की तरफ under electric field medium matrix, तो molecular weight, molecular weight, length of the fragment, charge, ये तीन कारण होते हैं जो कि इनके सेपरेशन को इलेक्ट्रिक फील्ड में बढ़ावा देते हैं। और जो सबसे छोटा होगा वो फारदेस्ट होगा, और जो सबसे ज्यादा लंबा होगा अनडाइजेस्टेड होगा, वो नजदीक होगा वेल। इस तरह से बैंड पैटर्न के साथ हम हमारे डिजायर्ड डीएनए को अलग सेपरेट कर देते हैं। The technique is called gel electrophoresis. और उसके लिए ठीक है, देखिए क्या सीक्वेंस है। Most commonly used matrix agarose, जो कि एक नेचुरल पॉलीमर है, कहां से एक्सट्रैक्ट, सीवीड, है ना, रेड सीवीड जो है उससे मिल-, मिलने वाला ये पाउडर अगारोस जो कि सॉलिडिफाइंग एजेंट का काम करता है, उससे वो जेल तैयार किया जाता है और उसमें कूम्ब ऐसे अटैच करके वेल्स बना दिए जाते हैं और क्या लोड कर देते हैं, डीएनए सैंपल। क्या लोड कर देते हैं, डीएनए सैंपल लोड कर देते हैं और जहां भी हमारा एफडीएनए होगा वो सब पहले सेपरेट हो जाएगा और उस हमारे डिजायर्ड जीन को हम इल्यूशन से एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। कौन सी टेक्निक से? इल्यूशन से। तो ध्यान से देखिए कमांडोज, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के ये फंडामेंटल्स है, यहां से भी क्वेश्चन आ सकता है जहां आपको ये बात याद रखना है कि डीएनए को हमेशा किस तरफ लोड करते हैं, कैथोड। डीएनए रन करके किस तरफ जाता है, एनोड की तरफ। All the given statements are correct. DNA are separated on gel electrophoresis किस बेसिस पे? Length, length of the fragment, size, molecular weight and charge. ये चार बातों से जो है वो अलग-अलग डिफरेंशिएट करते हैं और सेपरेट होते हैं। Next, DNA fragment separate resolve according to their size, sieving effect. Commandos गौर करना, क्योंकि जो मैट्रिक्स बनता है उसमें छोटे बड़े छोटे बड़े पोर्स होते हैं, तो बड़े बड़े पोर्स से छोटे छोटे सेगमेंट चले जाते हैं, लेकिन जैसे जैसे आगे जाते हैं अलग अलग डेंसिटी के कारण, पोर साइज के कारण जो बड़े डीएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं वो फंसते जाते हैं, रुकते जाते हैं, और जो छोटे होते हैं वो उन पोर्स से निकलते हुए जाते हैं। इस इवेंट को कहते हैं सीविंग इफेक्ट। तो गौर करिएगा, size, sieving effect, charge provided by the agarose gel, smaller fragment size move farther, जो जितना छोटा होगा वो सबसे दूर चला जाएगा। इस बेसिस पे पूरे फ्रेगमेंट्स अलग-अलग हो जाते हैं। तो फाइनली कमांडोज, ये वो पॉइंट है जिससे आपको याद रखना है, separated DNA fragment staining with ethidium bromide. ठीक है, तो डीएनए दिखना तो चाहिए, डीएनए ऐसे नहीं दिखता, लेकिन उसको डाई, कौन से डाई से जो है, अ, स्टेन किया जाता है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में डीएनए सैंपल को? आंसर होगा ethidium bromide. Ethidium bromide. Exposure of UV radiations, UV radiations, फिर जो जेल को रखकर यूवी रेडिएशंस पास करते हैं, पास करते हैं तो orange band, bright orange band, coloured bands दिखते हैं। Separated bands of DNA cut out from the agarose gel and extracted for the gel piece, elution कहते हैं। तो आज के बाद याद रखिएगा, डीएनए आइसोलेशन के दौरान स्पूलिंग, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के दौरान कौन सा टेक्निक, इल्यूशन। इल्यूशन मतलब जो है पीस ऑफ डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना from the gel, that process is called elution. DNA fragments purified used in construction of recombinant DNA with the cloning vector. बस जो है उसको क्लोनिंग वेक्टर से फिर जॉइन करके रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया जाता है। तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चन आ सकता है ये मैंने आपको बताया कि उसमें जो जेल एगारोस से तैयार करते हैं, रेड सीवीड से मिला हुआ ये powder solidifying agent, ethidium bromide का इस्तेमाल होता है। इल्यूशन सबसे लास्ट टेक्निक होता है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में। क्लियर?
ओके कमांडोज, फिर क्वेश्चन ऐसा आएगा कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हम डीएनए सैंपल को किस तरफ लोड करते हैं। मतलब ये चार बातें आपको मेन याद रखना है जो NCERT बेसिस या जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर? अब अगला क्वेश्चन जो डायग्राम से आ सकता है कि आप इसमें देख के बताइए सबसे छोटा स्मॉलेस्ट, सबसे लार्जेस्ट। जो सबसे स्मॉलेस्ट है उसका साइज सबसे छोटा होगा, सीविंग इफेक्ट उस पर जो है ना के बराबर, इसलिए वो छोटे छोटे पोर्स को भी क्रॉस करके चला गया। इन पे सीविंग इफेक्ट ज्यादा, सॉरी, इसमें सीविंग इफेक्ट, ये अनडाइजेस्टेड है, जो ब्रॉड बैंड है ये अनडाइजेस्टेड है इसमें, इसलिए वो ब्रॉड बैंड है, अनडाइजेस्टेड है, और इसलिए उस अनडाइजेस्टेड है तो लेंथ बड़ा, साइज बड़ा, मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा, इसलिए वो थिक दिखते हैं, थिक बैंड्स। और जो जितने छोटे होंगे वो कंप्लीटली डाइजेस्टेड है, प्रॉपर डाइजेस्टेड है, और हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट इन्हीं बैंड पैटर्न्स में से कोई ना कोई एक होगा। क्लियर? तो जो बात मैंने अभी अभी बताया कि आप लेन वन में, ऐसी तो क्वेश्चन आएगा NCERT में देखेंगे ना, अनडाइजेस्टेड और डाइजेस्टेड का क्या मतलब है कि इन पर रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन नहीं हुआ इसलिए फ्रेगमेंट्स नहीं बने। तो लेन वन में, लेन वन में क्या अनडाइजेस्टेड, और लेन टू से फोर तक काफी हद तक डाइजेशन हुआ है, इसलिए फ्रेगमेंट्स अलग अलग साइज लेंथ के बन गए। आ गई मेरी बात समझ में? ओके कमांडोस, अगला क्वेश्चन क्लोनिंग वेक्टर। तो commandos point to be noted, बहुत ध्यान से सुनिएगा, जो टूल्स ऑफ बायोटेक का क्वेश्चन रिस्ट्रिक्शन एंजाइम पर आ सकता है, वो मैंने आपको बताया। दूसरा डीएनए लाइगेज है ना, टी फोर है ना, टी फोर डीएनए लाइगेज कहते हैं, बैक्टीरियोफेज टी फोर से उसको हम डिराइव करते हैं, लैम्डा टी फोर से आसानी से मिलता है, इसलिए उसका नाम ऐसा पढ़ते हैं, लेकिन नॉर्मली हम डीएनए लाइगेज कहते हैं। अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगला इंपॉर्टेंट टूल आरडीएनए टेक्नोलॉजी में क्या है, औजार की तरह वेक्टर्स, क्योंकि एफडीएनए तो हम कैसे निकाल लेते हैं, किस टूल से, वो हमने देखा। लेकिन अब बात आती है कि किसी भी होस्ट के अंदर जाके वो रेप्लिकेट कर सके, एक्सप्रेस कर सके, उसके लिए हमारे पास एक वेक्टर डीएनए, टैक्सी डीएनए, जो हमारे पैसेंजर डीएनए को कैरी करके पूरा सफर करा के डेस्टिनी पे पहुंचा दे। कौन डेस्टिनी है? होस्ट ऑर्गेनिज्म, मेजबान कोशिका ऑर्गेनिज्म, जिसको हम जेनेटिकली मॉडिफाई बनाना चाहते हैं। ठीक है, तो अब उससे related question, cloning vector, plasmids, bacteriophages, ये सब नेचुरल वेक्टर है, ability to replicate. Plasmids natural, bacteriophages इनमें है ही एबिलिटी कि वो एक पर्टिकुलर जीन सीक्वेंस ले जाकर एक्सप्रेस करा सकते हैं। क्लियर? नेचुरल, नेचुरल वेक्टर्स, bacterial cells independent of control of chromosomal DNA, बात सही है।
मैं फिर से रिपीट करता हूं कमांडोज, गौर करिएगा, प्लाज्मिड बैक्टीरियोफेजेस कैसे है? नेचुरल क्लोनिंग वेक्टर्स, नेचुरल, उनमें ये एबिलिटी नेचुरली, उनके पास ऐसे जीन सीक्वेंस है जिससे वो खुद को जाकर इंडिपेंडेंटली, इंडिपेंडेंटली किसी भी होस्ट सेल के अंदर जाकर वो अपने जेनेटिक मटेरियल से डायरेक्शन देके होस्ट सेल के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल कर पाते हैं। ये एबिलिटी उनमें है, इसलिए उनको नेचुरल वेक्टर कहते हैं, independent of the control of chromosomal. Chromosomal DNA मतलब होस्ट का जो डीएनए है, यानी ये सब एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल है। क्या है ये सब? Extra chromosomal. Bacteriophages high number per cell, have very high copy number of their genome within the bacterial cell, क्योंकि वो तो है ही ऐसे वायरसेस जो बैक्टीरिया पे अटैक करते हैं, उनके बॉडी को इस्तेमाल करते हैं अपने और नए नए वायरस पार्टिकल बनाने के लिए, तो ये एबिलिटी तो उनमें हो गई, correct, it's a good sign. तो क्या हम बैक्टीरियोफेज को एक वेक्टर डीएनए की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं? यस, थोड़ा बहुत चेंजेस करके जिससे वो हमारे डिजायर्ड वे में बिहेव करे, कंट्रोल करे। Linking of an alien piece of DNA with bacteriophage और प्लाज्मिड डीएनए, सही बात है। अगर हम हमारे एलियन डीएनए को, यस कमांडोस गौर करिएगा, अगर हम हमारे एलियन पीस ऑफ डीएनए को बैक्टीरियोफेज या प्लाज्मिड से कंबाइन कर दें, multiply its number equal to the copy number of the plasmid और बैक्टीरियोफेज, सही बात है। जितने प्लाज्मिड्स और बैक्टीरियोफेज अपना, अ, रेप्लिकेशन करेंगे उतनी कॉपीज, उतने नंबर ऑफ टाइम्स जो है हमारे एलियन डीएनए का कॉपी सेगमेंट्स तैयार होंगे होस्ट ऑर्गेनिज्म के अंदर। यही तो हमें चाहिए, यही तो सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है किसका? क्लोनिंग वेक्टर्स का। तो वेक्टर्स यूज्ड एट प्रेजेंट क्या करते हैं? वेक्टर्स का इस्तेमाल आज बायोटेक में कितनी बड़ी, बोलते हैं ना, क्वेश्चन ऐसे आएगा, क्वेश्चन किस आएगा कि आज बायोटेक्नोलॉजी क्षेत्र में जो है सबसे बड़ा रोल क्या है वेक्टर्स का, कि उन्होंने हमें आसान बना दिया, help easy linking of foreign DNA and the selection of recombinant from non recombinants. कैसे? क्योंकि इनके पास सिलेक्टेबल मार्कर्स, क्लोनिंग साइट के पास ori site, rop site, selectable marker gene, फिर रेस्ट्रिक्शन साइट्स, क्लोनिंग साइट्स, ये चार चीजें वेक्टर के पास होनी चाहिए। Ori site, rop site, selectable marker gene, क्योंकि सिलेक्टेबल मार्कर जीन नहीं संभव बनाया है कि हम, हम उसको ऐसी जगह लिंक करें कि जहां क्लोनिंग साइट है, जगह बना, और वो क्लोनिंग साइट कहां होना चाहिए? एक ऐसे सीक्वेंस में जो सिलेक्टेबल मार्कर जीन है, जिससे कि हम पता लगा सके कि कौन रिकॉम्बिनेंट है और कौन non recombinant. Very very important point commandos, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसी को ही साबित करते हैं पॉइंट नंबर 34 को, the features that are required to facilitate cloning into a vector. सही बात है, All, all the statements are correct. अभी अभी जो मैं बात कर रहा हूं क्लोनिंग वेक्टर में क्या वो सेलिएंट फीचर्स, विशेषताएं होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए कि उसको हम एक क्लोनिंग वेक्टर की तरह इस्तेमाल कर सकें, हमारे डिजायर्ड जीन को जो है होस्ट के अंदर जाकर वो अपने आप को एक्सप्रेस कर सके, हमारे लिए काम कर सके। तो आप देख सकते हैं ori site, selectable marker, cloning site and vectors for cloning genes in plants and animals. Plants के लिए अलग तरह के, एनिमल्स के लिए अलग तरह के लिए, तो ये होना ही चाहिए। इसको कहते हैं ना कि होस्ट स्पेसिफिसिटी, होस्ट स्पेसिफिक, कुछ वेक्टर्स प्लांट्स के लिए होते हैं, कुछ वेक्टर्स एनिमल सेल के अंदर ज्यादा अच्छा जाके बिहेव करते हैं। होस्ट स्पेसिफिसिटी, ये गुण भी होना चाहिए। ओके कमांडोज, तो ori site, selectable marker, cloning site and, and very special point कि vector should be host specific. कुछ वेक्टर्स प्लांट में बेहतर काम करते हैं, कुछ एनिमल सेल्स के अंदर। Ori base sequence, replication starts, any piece of DNA linked to this replicate within the host cell, यानी उसकी कॉपी नंबर रिस्पॉन्सिबल फॉर। ये सारे स्टेटमेंट सही हैं ओरी साइट के लिए। कौन है जो कॉपी नंबर तय करता है? हाई कॉपी नंबर जो है, जिसका ओरी साइट जितना बेहतर होगा उसका उतना हाई कॉपी नंबर है और वो क्लोनिंग वेक्टर उतना ही हमारे लिए एडवांटेजियस है। Selectable marker helps in identifying and eliminating, ये वो जीन सीक्वेंसेस होते हैं जिनके वजह से, अब कैसे करते हैं बताएंगे आपको, लेकिन यही वो जीन्स है जिनकी वजह से हम नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स और selectively permitting growth of transformants, genes encoding resistance to antibiotics, मूल रूप से ऐसे जीन्स जो कि एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी जीन होते हैं, antibiotic sensitivity gene, I repeat resistance, sorry genes encoding, genes encoding what? Resistance to antibiotics, मतलब उनके वजह से जो है पर्टिकुलर वो होस्ट सेल के अंदर किसी भी एंटीबायोटिक के लिए जो है क्या आएगा, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस आएगा। और ऐसे जीन्स की मौजूदगी का इस्तेमाल हम दो चीजों को सिलेक्ट करने में हमें मदद करेगा, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को ट्रांसफॉर्मेंट्स या ट्रांसफॉर्मेंट्स को नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स में से, एंड रिकॉम्बिनेंट्स को नॉन रिकॉम्बिनेंट्स में से। ये दो चीजें हमें सिलेक्ट करने में मदद करते हैं और हमारे आरडीएनए टेक्निक को बेहतर बनाते हैं। तो ये कौन-कौन से जीन्स होते हैं? एम्पीसिलिन, क्लोरोएम्पेनिकॉल, टेट्रासाइक्लिन, अलग-अलग वेक्टर्स में अलग-अलग तरह के ऐसे एंटीबायोटिक रेजिस्टिंग है ना, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन होते हैं जो सिलेक्टेबल मार्कर का काम करते हैं और जिनका काम ही है हमें चयन करने में, चुनने में सहायता करना कि कौन ट्रांसफॉर्मेंट है, रूपांतरित है और कौन नहीं, कौन रिकॉम्बिनेंट है और कौन नहीं। Two step process, two step process में मदद कर देते हैं। देखते हैं कैसे।
तो ट्रांसफॉर्मेशन मतलब procedure through which a piece of DNA is introduced into the host bacterium. वही ट्रांसफॉर्मेंट कहलाएगा जिसमें ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट उस होस्ट सेल के अंदर गया है। अब normal E coli cells do not carry, अब नॉर्मल ई कोलाई सेल्स जो होस्ट है उसके अंदर तो ऐसा कोई रेजिस्टेंस जीन उसके ना जेनेटिक मटेरियल में ना उसके पास है, नहीं होता है, ठीक है। अब यानी अगर उसको हम जेनेटिकली मॉडिफाई करेंगे तो ये प्रॉपर्टी आएगा, और ये आएगा तो उसका बिहेवियर कैसे होगा ये हम लैब में पता लगा सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट एक एक करके चल रहा है। अभी मैं फिलहाल बात कर रहा हूं कि क्लोनिंग वेक्टर की जो चार प्रॉपर्टीज होती है, ओरी साइट होना, सिलेक्टेबल मार्कर जीन होना, क्लियर? ध्यान से देखिए कमांडो, थोड़ी देर पहले यही कहा था, क्लोनिंग साइट्स होना। तो रेस्ट्रिक्शन साइट्स बहुत सारे होंगे, लेकिन क्लोनिंग साइट हर कोई cloning, all cloning sites are restriction sites, all cloning sites are restriction sites, but all restriction sites are not cloning site. ऐसा क्यों? क्योंकि वो क्लोनिंग साइट कहां आना चाहिए? ऐसे जीन सीक्वेंस में जो कि सिलेक्टेबल मार्कर का काम करते हैं। तभी तो लैब में हम पता लगा पाएंगे कि कौन पहले ट्रांसफॉर्मेंट हुआ है और ट्रांसफॉर्मेंट में भी कौन रिकॉम्बिनेंट हुआ है, क्योंकि हमारा जो मनोवांछित डिजायर्ड होस्ट है वो रिकॉम्बिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Recombinant transformant is our heterologous host, जिससे हमें फॉरेन प्रोडक्ट ऑफ इंटरेस्ट, है ना, बोलते ना product of interest from foreign gene मिलेगा। तो हम लैब में ये कैसे पता लगाएंगे? इसके लिए क्लोनिंग वेक्टर ही जिम्मेदार है, क्योंकि उसके पास ये चार प्रॉपर्टीज है, ori site, selectable marker gene, cloning site, और वो होस्ट स्पेसिफिक है। कुछ क्लोनिंग वेक्टर्स प्लांट में अच्छा काम करते हैं, कुछ एनिमल्स में अच्छा काम करते हैं। क्लियर कमांडोस? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जो क्लोनिंग साइट्स होते हैं टू लिंक एलियन डीएनए, ये वो एरिया जहां हम जोड़ सकते हैं हमारे एलियन डीएनए को। Vector needs to have recognition sites for commonly used restriction enzyme, सही बात है, करेक्ट स्टेटमेंट। आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले रेस्ट्रिक्शन साइट्स एंजाइम्स के लिए उन वेक्टर्स के अंदर क्लोनिंग साइट्स अलग-अलग होने चाहिए। बिवेयर, बिवेयर, लेकिन एक बात गौर करिए कमांडोज, बिवेयर, बिवेयर मतलब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्या? Presence of more than one recognition sites.
कम से कम होना चाहिए, लेसर। क्यों? क्योंकि ज्यादा ज्यादा रेस्ट्रिक्शन रिकॉग्निशन साइट्स होंगे तो मल्टीपल कॉपीज हो जाएंगे। कमांडोज इस बात को ध्यान से समझिए। सपोज बाम एच वन, ध्यान से समझिए इस बात को, बाम एच वन सपोज एक रेस्ट्रिक्शन रिकॉग्निशन साइट है, क्लोनिंग साइट है, इस पूरे उसमें बाम एच वन एक ही होना चाहिए, एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए। Presence of more than one recognition site, एक ऐसा रिकॉग्निशन साइट जो कि क्लोनिंग साइट की तरह इस्तेमाल होने वाला है। ओके कमांडोज, वो एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए। यहां ध्यान से समझिए पॉइंट NCERT का, very very important. Yes it is a correct, लिखा है beware, danger point, danger point, Bam H one, ठीक है। सपोज यहां है, अब बाम वन एच वन यहां भी है। अब क्या होगा कमांडोज, आपने अपना एफडीएनए तो तैयार कर लिया फॉरेन डीएनए कट करके, अब उसको जोड़ने के लिए यहां भी जगह बनाएंगे, लेकिन जैसी वो एंजाइम ऐड करेंगे इसके दो टुकड़े हो जाएंगे। कमांडोज आई मेरी बात समझ में? क्यों? क्योंकि बाम एच वन के दो साइट है, एक से ज्यादा साइट नहीं होने चाहिए, यही तो लिखा है। कमांडोज गौर से पढ़िए लाइन को, beware presence of more than one, presence of more than one recognition site is not acceptable. क्यों? क्योंकि बाम एच वन ही एक क्लोनिंग वेक्टर में एक से ज्यादा होंगे तो वो तो काम करेगा, काम करेगा तो इसके टुकड़े हो जाएंगे एक से ज्यादा, तो एक ही होना चाहिए। तो लिखा है जनरेट सेवरल फ्रेगमेंट्स, है ना, कॉम्प्लिकेट जीन क्लोनिंग, अब टुकड़ा ही हो गया, वेक्टर ही पूरा टूट के चकनाचूर हो गया, हो गया जीन क्लोनिंग कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। वो जुड़ेगा कहां? जुड़ने के लिए भाई वो फिर है ना, क्योंकि दो टुकड़े ऐसे ही हो गए, वो कटने के बाद एक ही अगर होता तो कटने के बाद ऐसे होना चाहिए ना, तभी तो हमारा फॉरेन आके जुड़ पाएगा उससे। ये एक्सपोज हुआ, यहां आके हमारा फॉरेन जुड़ जाएगा। आ गई मेरी बात समझ में commandos, every one of you? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। लाइगेशन ऑफ, यस, अगला point, ligation of alien DNA selectable marker carried out at restriction site present in one of the two antibiotic gene. क्यों? क्योंकि रेस्ट्रिक्शन साइट्स तो बहुत सारे हैं। अभी मैं पीबीआर 322 के एग्जांपल से सब बताऊंगा। ये पॉइंट आप देखिए NCERT में हर बात लिखा हुआ है कि रेस्ट्रिक्शन साइट तो बहुत सारे हैं, लेकिन हम उसी रेस्ट्रिक्शन साइट में जाकर लिंक करेंगे डीएनए, एलियन डीएनए को वहीं जोड़ेंगे जहां सिलेक्टेबल मार्कर मौजूद है। अब ऐसा क्यों? तभी तो हमें, क्यों? क्योंकि सिलेक्टेबल मार्कर जीन क्या होते हैं, उनके वजह से हम पता लगा पा सकते हैं कौन ट्रांसफॉर्मेंट है, कौन नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है, कौन रिकॉम्बिनेंट है और कौन नॉन रिकॉम्बिनेंट है। इसलिए, इसलिए हर जगह नहीं, इसलिए मैंने आपको कहा था थोड़ी देर पहले, ऑल क्लोनिंग साइट्स जहां एलियन डीएनए अटैच हो सकते हैं are restriction site, but all restriction site are not cloning site. और किसी भी किसी भी वेक्टर में जो जैसे रिकॉग्निशन साइट है वो एक से ज्यादा नहीं होने चाहिए। क्यों? क्योंकि सपोज एग्जांपल इस बात को मैंने अभी अभी बताया कि बाम एच वन अगर इस पूरे क्लोनिंग वेक्टर में एक यहां है चलेगा, लेकिन यहां, यहां एक से ज्यादा हो गए तो बाम एच वन तो पूरे वेक्टर को ही काट के तीन चार टुकड़े बना देगा। लिखा है ना, फिर से देखिए जनरेट सेवरल फ्रैगमेंट्स, इससे हमारा क्लोनिंग कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। Clear commandos? Next, ligate a foreign DNA at the BAM H1 site of tetracycline resistant gene. अभी अभी लास्ट पॉइंट जो बोला कि बाम एच वन साइट जो टेट्रासाइक्लिन सिलेक्टेबल मार्कर पे होता है, वहां हमने हमारे एलियन डीएनए को लिंक कर दिया। ठीक है, इस तरह से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी टेस्ट, ठीक है, ये तो लिख दिया। अब बात आती है एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी टेस्ट, क्या हमारा रिकॉम्बिनेंट तैयार है, जो भी हमने किया एक्सपेरिमेंट, अब हमें पता कैसे चलेगा कि गिवन बैक्टीरियल कॉलोनी में कौन रिकॉम्बिनेंट है कौन नहीं है, कौन ट्रांसफॉर्म ही हुआ है कि नहीं। पता चला होस्ट ने हमारा जो है आरडीएनए लिया ही नहीं अंदर, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट लिया, लेकिन, लेकिन नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए गया अंदर, रिकॉम्बिनेंट गया कि नॉन रिकॉम्बिनेंट। तो two step antibiotic sensitivity test, दो स्टेप होते हैं, बस ध्यान रखिएगा। फर्स्ट प्लेट ध्यान दीजिएगा, जो फर्स्ट प्लेट होता है एम्पीसिलिन कंटेनिंग, ध्यान से देखिए, first plate ampicillin containing helps to select transformant from non transformant. अब इस क्वेश्चन में ध्यान देने वाली बात है, NCERT में जो एग्जांपल है कि हमने हमारा एलियन डीएनए कहां लगा दिया, टेट्रासाइक्लिन सिलेक्टेबल मार्कर पे। तो पहला जो प्लेट होगा, पहला प्लेट जो होगा, फर्स्ट प्लेट जो होगा वो एम्पीसिलिन वाला होगा। कौन सा वाला होगा? एम्पीसिलिन। क्लियर? और वहां क्या पता चलेगा कौन ट्रांसफॉर्मेंट और कौन नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है। तो पहला प्लेट एम्पीसिलिन का क्यों होगा? क्योंकि हमने हमारे एलियन डीएनए को टेट्रासाइक्लिन सिलेक्टेबल मार्कर पे लगाया है, इसलिए पहला प्लेट एम्पीसिलिन का ही होगा, जिससे पता चलेगा कि कौन ट्रांसफॉर्मेंट है और कौन नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है। Correct statement according to the NCERT example. अब मान के चलिए इसकी जगह, इसकी जगह एम्पीसिलिन वाले मार्कर पे लगा देते हैं। मान के चलो हम एक ऐसा रेस्ट्रिक्शन साइट का इस्तेमाल करते हैं जो एम्पीसिलिन वाले एरिया में है, तो फिर, तो फिर पहला प्लेट जो होगा टेट्रासाइक्लिन वाला होगा। अगर आपने एम्पीसिलिन वाले पे, कमांडोज ये चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है, अगर आपने अपना alien DNA, foreign DNA ampicillin पे लगा दिया तो पहला प्लेट कौन सा लेंगे? ऐसा क्वेश्चन आएगा ना, पहला प्लेट कौन से एंटीबायोटिक का लेंगे to found non transformant from transformant या transformant from non transformant, answer हो जाएगा टेट्रासाइक्लिन। लेकिन NCERT में लिखा हुआ है टेट्रासाइक्लिन, तो ठीक है टेट्रासाइक्लिन की तरफ लगा दिया। तो फिर पहला प्लेट कौन सा लिया? The first plate ampicillin containing होना चाहिए, yes commandos, and helps to, और उस पहले प्लेट से क्या पता चल जाएगा कौन नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है। अब दूसरे प्लेट में सिर्फ कौन मौजूद होगा? दूसरा प्लेट कौन सा? जिसमें टेट्रासाइक्लिन है, उसमें सब के सब ट्रांसफॉर्मेंट मौजूद है, सब के सब ट्रांसफॉर्मेंट मौजूद है, लेकिन, लेकिन अंदर रिकॉम्बिनेंट डीएनए है कि ऐसे ही डीएनए चला गया, ये भी तो है। नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए चला गया, नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए चला गया, गया डीएनए लेकिन नॉन रिकॉम्बिनेंट। तो all are transformant second plate पे जिसमें टेट्रासाइक्लिन है, लेकिन वो क्या मदद करेगा? वो क्या मदद करेगा? Help to select the recombinants. कौन रिकॉम्बिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट है ये किस प्लेट पे पता चलेगा? सेकंड प्लेट, ये ध्यान रखना है आपको। तो finally, finally commandos, selection of recombinant due to inactivation of antibiotics, गौर करिए commandos, selection of recombinants due to inactivation of antibiotics, cumbersome process, दो स्टेप प्रोसेस है, प्लेट्स मेंटेन करने पड़ते हैं और उसको ट्रांसफर करते समय, इनोकुलेट करते समय, तो इट्स अ कम्बरसम प्रोसेस। हम चाहेंगे कि हमें एक स्टेप पे पता चल जाए, सिंगल स्टेप, एक हम ऐसा ग्रोथ मीडियम बनाए और वहीं हमें पता चल जाए कौन रिकॉम्बिनेंट है और कौन नॉन रिकॉम्बिनेंट है, कौन रिकॉम्बिनेंट है और कौन नॉन रिकॉम्बिनेंट है, हमें एक बार में पता चल जाए। तो उसके लिए दूसरा तरीका है, यस कमांडोस, ये भी मैं बताना चाहूंगा, लेकिन सबसे पहले आप देखिए कमांडोज गौर से, पीबीआर, पीबीआर के बारे में क्या रखना है? 8 रेस्ट्रिक्शन साइट, रेस्ट्रिक्शन साइट कितने हैं? 8, लेकिन क्लोनिंग साइट्स केवल कितने हैं? 4। 4 कौन से? बाम एच वन, साल one, PVU one, PST one, only these 4 act as cloning site. और ये सब एक एक है, ध्यान से देखिएगा, सब एक एक है, क्योंकि एक स-, बाल, बाम एच वन और कहीं हो ही नहीं सकता। और यहीं पर ही क्यों? क्योंकि ये सिलेक्टेबल मार्कर टेट्रासाइक्लिन है, सिलेक्टेबल मार्कर एम्पीसिलिन है। यही मैं अभी थोड़ी देर पहले समझा रहा था कि हमने पहले यहां जोड़ दिया, यहां जोड़ दिया एलियन डीएनए को बाम एच वन से कट के, जो भी हमने जोड़ दिया रिकॉम्बिनेंट डीएनए तैयार हो गया। अब हमें अगर पता लगाना है कि कौन ट्रांसफॉर्मेंट और कौन नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है, तो पहला प्लेट कौन सा लेंगे? एम्पीसिलिन। अगर मैंने यहां जोड़ दिया था तो फिर पहला प्लेट कैसा लेंगे? टेट्रासाइक्लिन वाला, जिसमें हमें ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट पता चलेगा। और दूसरा प्लेट एम्पीसिलिन का। लेकिन NCERT में क्या एग्जांपल दिया है वो पहले याद करा रहा हूं आपको। एम्पीसिलिन में लिखा है कि हमने हमारा एफडीएनए यहां अटैच कर दिया, तो पहला प्लेट क्या लिया? एम्पीसिलिन वाला, जिसमें हमें पता चल गया कौन ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। दूसरा वाला प्लेट टेट्रासाइक्लिन का लिया और उसमें क्या पता चला कौन रिकॉम्बिनेंट है और कौन नॉन रिकॉम्बिनेंट।
पीवीयू रॉप साइट डिस्टर्ब हो जाएगा, इसलिए इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, है ना। यहां भी नहीं कर सकते क्योंकि यहां पर कोई सिलेक्टेबल मार्कर है ही नहीं, हमें पता ही नहीं चलेगा हमारा एफडीएनए अटैच हुआ है कि नहीं हुआ। बाकी जगह अगर हमने इस्तेमाल कर लिया, यहां से तो डिस्टर्ब ही हो जाएगा, और यहां अटैच हिंड, हिंड टू क्ला वन, तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि सपोज पीबीआर 322 में हमने एक हिंड, है ना, हिंड थ्री एंजाइम का इस्तेमाल करके एफडीएनए कट करके फिर उसको लाइगेट किया रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से, तो बताइए हमारे क्या दिक्कत आएगी? We can't select recombinant non recombinant. क्यों? क्योंकि वो सिलेक्टेबल मार्कर जीन सीक्वेंस में नहीं है। क्लियर? इस तरह से डायग्राम से क्वेश्चन आ सकता है। लेबलिंग्स याद रखना है आपको कमांडोज। तो recombinant DNA inserted with coding sequence of beta galactosidase, तो आपको बस simple insertional inactivation is a one step process जिसमें ब्लू कलर्ड कॉलोनी है ना, presence of chromogenic substrate, blue coloured colony if plasmid in bacteria does not have the insert. मतलब जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होगा, इस एग्जाम्पल को पढ़ के एक ही बात याद रखिएगा, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन में दो तरह की कॉलोनी आती है, ब्लू कॉलोनी एंड व्हाइट। जो ब्लू कॉलोनी है उसमें, उसमें जो है रिकॉम्बिनेशन नहीं होगा। Non recombinant colony, non recombinant colony blue colony होता है। और जो, और जो कमांडोज प्रेजेंस ऑफ इंसर्ट, अगर इंसर्ट मौजूद है और ये इनएक्टिव हो जाए गैलेक्टोसिस जीन, तो ऐसी colony white colour produce, white colour colonies do not produce any colour, white colour मतलब कोई कलर नहीं, ब्लू कलर नहीं, और वो क्या होगा, रिकॉम्बिनेंट कॉलोनीज। एक स्टेप में पता चल जाएगा। क्यों? क्योंकि जो नॉन रिकॉम्बिनेंट है, नॉन रिकॉम्बिनेंट वो ब्लू कलर कॉलोनी, वो क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट का इस्तेमाल कर लेते हैं, रंग आजू बाजू दिखता है, और जो व्हाइट कॉलोनी है वो रिकॉम्बिनेंट है, क्योंकि उसमें हमारा एफडीएनए मौजूद है तो उसके पास वो जीन, वो एंजाइम नहीं है, वो गैलेक्टोस को नहीं तोड़ पाएगा। White in appearance, white in appearance recombinant colony, blue in appearance non recombinant colony. ठीक है कमांडोस, इस तरह से आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करेंगे कि कुछ खास तरह के वेक्टर्स जो स्पेशल होस्ट के लिए, अगर प्लांट सेल, ठीक है, dicot plants transform normal plant cells, tumour and, है ना, direct tumour cells to produce chemicals required by the pathogen. ये कौन? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेशियन, क्योंकि उसके पास ट्रांसफर डीएनए मौजूद है। Natural genetic engineer Agrobacterium tumefaciens एक नेचुरल जेनेटिक इंजीनियरिंग एग्जिबिट करता है, है ना। तो उसके पास टीआई प्लाज्मिड, क्या कहते हैं TI plasmid, tumour inducing plasmid है। अब उसके ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड में से मैं अगर टीआई डिसआर्म कर दूं, वो जीन हटाकर मेरा एफडीएनए लगा दूं, तो भी तो वो ट्रांसफर करेगा प्लांट्स को जाके इन्फेक्ट करके, मतलब उसमें एस्टेब्लिश तो करेगा ही ना। इसलिए एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन को प्लांट सेल के लिए वेक्टर की तरह इस्तेमाल करते हैं। यही बात यहां पर लिखा है।
वैसे ही retroviruses animals transform normal cell into cancerous cell, तो वो, वो रेट्रोवायरसेस जिनका उस जीन सीक्वेंस से नॉर्मल सेल जो है कैंसर सेल बनता है, सिर्फ उस जीन को डिसआर्म कर दो, हटा दे, ओके कमांडोज, तो, तो पूरा रेट्रोवायरस के पास एबिलिटी है। अब उसमें हम अपना एफडीएनए से काम करवा सकते हैं। इसको कहते हैं ना डिसआर्मिंग, जो उसकी नेगेटिव, नेगेटिव जो उसका नकारात्मक पहलू उसको हटा दे, बाकी तो हमारे इस्तेमाल के लायक है। तो एनिमल सेल्स के लिए कॉमनली कौन सा वेक्टर? रेट्रोवायरसेस। प्लांट सेल्स के लिए कौन सा वेक्टर है? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन, टीआई प्लाज्मिड का इस्तेमाल करना। तो tumour inducing plasmids of Agrobacterium tumefaciens modified into cloning vector कैसे बनाते हैं? वही नो मोर पैथोजेनिक, बस उसका टीआई जीन उसके प्लाज्मिड से ट्यूमर इंड्यूसिंग जीन को हटा दे तो वो पैथोजेनिक नहीं रहेगा, बस able to use mechanism to deliver the gene. तो वैरायटी ऑफ प्लांट्स को हम ट्रांसजेनिक प्लांट्स बना सकते हैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन को वेक्टर की तरह इस्तेमाल करके उसके प्लाज्मिड में टीआई जीन को हटाकर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट लगाकर। ये क्वेश्चन ऐसे बनेगा। आ गई मेरी बात समझ में commandos, every one of you. Next, retroviruses, उनको भी डिसआर्म कर दो, जैसे अभी अभी मैंने बताया ना, disarm now use to deliver desirable gene into animal cells, बिल्कुल सही बात है। अब क्वेश्चन आता है, वेक्टर है, हमने सब बना लिए रिकॉम्बिनेंट, लेकिन अब जो होस्ट है कभी-कभी जो है उसमें हमारा आरडीएनए, जो भी डीएनए हम इंसर्ट करना चाह रहे हैं वो उसको अपटेक करने लायक नहीं है, उसमें कुछ कमियां हैं, there are certain factors, तो कैसे उसको कॉम्पिटेंट, लायक बनाया जाता है? Okay commandos, how to make, गौर करिए कमांडोज, how to make, कैसे हम, ओके कमांडोज, कैसे हम जो है होस्ट को कॉम्पिटेंट बनाते हैं, अलग-अलग तरीके, केमिकल है ना, machine, micro injection, ballistic gene gun method. तो जैसे केमिकल मेथड में क्या करते हैं, सबसे पहले तो डीएनए हाइड्रोफिलिक वो खुद जो है, अ, सेल मेम्ब्रेन क्रॉस नहीं कर सकता है, तो हम ऐसे बैक्टीरियल सेल्स को कॉम्पिटेंट बनाते हैं जिससे कि वो डीएनए ले सके by treating them with divalent calcium, calcium, divalent calcium cations, जिससे उनकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, DNA enters through the pores of the cell wall. एक तरीका ये है केमिकल। दूसरा, recombinant DNA can be forced, forced से बाय इंक्यूबेटिंग, क्या कर रहे हैं उनको इनटू द आईज, फिर गर्म करते हैं, हीट शॉक देते हैं और वापस आईज में रख देते हैं, जिससे कि मेम्ब्रेन्स जो है थोड़े से लूज हो जाते हैं और आसानी से डीएनए को अंदर ले लेते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को। ये फिजिकल, ये केमिकल तरीका है, ये फिजिकल तरीका है, heat shock treatment. Clear? Next, micro injection, rDNA directly injected into the nucleus of animal cell, animal cell के लिए तरीका है।
और प्लांट सेल्स में सेल वॉल होता है, तो उनमें बिल्कुल गोली की तरह bombarded high velocity, high velocity micro particles gold tungsten coated with DNA ballistic gene gun method कहते हैं। तो प्लांट्स के लिए मैच द कॉलम से क्वेश्चन आ जाएगा, या बोलिस्टिक जीन गन मेथड में क्या करते हैं प्लांट सेल के अंदर आरडीएनए एंटर करने के लिए, ऐसे करके क्वेश्चन आएगा, तो आपको ये लाइन याद रखना है। Clear commandos? तो micro, micro injection animal cells के लिए, बैक्टीरियल सेल्स वगैरह के लिए फिजिकल एंड केमिकल ट्रीटमेंट है। हीट शॉट फिजिकल ट्रीटमेंट हो गया, कैल्शियम डाइवेलेंट से ट्रीटमेंट देकर उसके पोर्स को ओपन कर देना, जिससे कि वो केमिकली ट्रीटमेंट के बाद हमारा आरडीएनए आसानी से अपटेक कर लेता है। तो हमने ये ट्रीटमेंट दिया, उसको लायक बनाया, कॉम्पिटेंट, these are the, तो क्वेश्चन ऐसे ही आएगा, host competent methodology are, host को कॉम्पिटेंट बनाने के क्या सही तरीके हैं, ये सारे तरीके और उनका definition. All the statements are correct. याद रहेगा कमांडोज, ऐसे करके आपको याद रहना चाहिए। Finally, disarmed pathogen vectors allowed to infect the cell, transfer rDNA. या फिर आप किसी भी वेक्टर को डिसआर्म कर दीजिए, डिसआर्म्ड पैथोजेनिक वेक्टर जो पैथोजेनिक थे उन, उन, उनके वेक्टर्स, उनको आपने डिसआर्म कर दिया, उसके जो नेगेटिव जीन को हटा दिया, अब वो तैयार है कि हमारे नॉर्मल किसी भी सेल के अंदर आरडीएनए को इंसर्ट खुद ही कर देगा, क्योंकि उसके अंदर एबिलिटी है टू ट्रांसफर, अंदर जाने का। तो ये चार पांच अलग-अलग तरीके आपने देखा होस्ट को कॉम्पिटेंट बनाना, लायक बनाना, जिससे कि वो हमारा आरडीएनए एनगल्फ करे, अंदर ले सके। क्लियर कमांडोज? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। ओके कमांडोज, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, सब लोग ध्यान से देखिए। आरडीएनए टेक्नोलॉजी के स्टेप्स क्या है? अभी तक आपने सारे टूल्स देखे, वहां से क्वेश्चंस क्या आ सकते हैं, restriction enzyme, DNA ligase, cloning vector की क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, है ना, क्या नहीं होनी चाहिए, इस तरह से भी तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब बात आती है कि जो आरडीएनए टेक्नोलॉजी के स्टेप है कि सबसे पहले तो डिजायर्ड जीन ऑफ इंटरेस्ट को आइसोलेट करना किसी सोर्स डीएनए से, राइट। फिर फ्रेगमेंटेशन यानी उसको रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन, एक एम्बियंस एनवायरनमेंट प्रॉपर बफर के अंदर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का इस्तेमाल करते हुए रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन। फिर आइसोलेशन, उसको आइसोलेट करना कैसे, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से उसको अलग कर लेना, है ना, group of fragments of DNA से अलग कर लेना। फिर उसको लाइगेट करना वेक्टर के साथ, यानी आरडीएनए तैयार होना। फिर उस आरडीएनए को होस्ट के अंदर ट्रांसफर करना। ये पूरे चैप्टर का जिस्ट है, this is the correct sequence, ध्यान से देखिए आप। RDNA technology have several steps, DNA isolation, restriction of DNA, फिर, फिर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, डीएनए फ्रेगमेंट को सेपरेट करना, लाइगेट करना वेक्टर डीएनए के साथ, और फिर होस्ट के अंदर ट्रांसफर करा के उसको इस मीडियम ऐसे एम्बियंस एनवायरनमेंट में ग्रो अप करवाना जिससे कि लार्ज स्केल प्रोडक्शन करते हुए फाइनली डिजायर्ड प्रोडक्ट को पैक करके यूजर तक पहुंचाना, जिसे डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग कहते हैं। चैप्टर जाके यहीं एंड होता है। तो ये पूरा सीक्वेंस है चैप्टर का पढ़ने का, और हर हिस्से में कुछ ना कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं। अंडरस्टूड कमांडोज? बिल्कुल सही बात है। आप ध्यान से देखिए ना लाइन को पढ़ के कि क्या करते हैं लार्ज स्केल। तो DNA enclose within the membrane. अब डीएनए तो किसी भी सेल के अंदर, मेम्ब्रेन के अंदर, पहले तो सेल को तोड़ना, फिर उसके न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को तोड़ना, फिर डीएनए के साथ कुछ, अ, डीएनए जो है पैक्ड रहता है विद इंप्यूरिटीज, हिस्टोन प्रोटीन्स और रिबोन्यूक्लियस, ये सब लगा रहता है, आरएनए वगैरह लगे रहते हैं उसके साथ, सबको सेपरेट करके प्योर डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना ही डीएनए आइसोलेशन है। तो क्या करते हैं, to release the DNA with other macromolecules such as RNA, proteins, polysaccharides, lipids, सबको तोड़कर उनसे बिल्कुल सेपरेट करके तब जाके डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना। Treat bacterial cells, plants, animal tissues, अलग-अलग तरह के एंजाइम से तोड़ा जाता है, जैसे लाइसोजाइम किसके लिए, बैक्टीरिया के लिए, सेलुलेस प्लांट सेल के लिए, फंगस के लिए काइटिनेस। मैच द कॉलम से ये क्वेश्चन आ सकता है कि chitinase is used for isolating fungal DNA, correct, cellulase is for plant cell DNA, और एनिमल्स के लिए प्रोटीएजेस, प्रोटीएजेस क्योंकि प्रोटीन होता है ना, animals are rich in protein, protein को तोड़ने के लिए ऐसे, बैक्टीरिया के लिए लाइसोजाइम। तो डीएनए आइसोलेशन के लिए इस्तेमाल होता है। फिर लास्ट स्टेप जो होता है स्पूलिंग। ध्यान से देखिए, जो आइसोलेटेड डीएनए को एक इनोकुलेशन लूप से बिल्कुल इस तरह से घुमाते हुए निकाल लाना, that action is called spooling. तो spooling is the last step. Chilled ethanol से ट्रीट करने के बाद, चिल्ड इथेनॉल से ट्रीट करने के बाद डीएनए प्रेसिपिटेट को हल्के हाथ से ऐसे निकाल लेने को स्पूलिंग कहते हैं। तो यही बात यहां पर लिखा है, purified DNA precipitate out adding chilled ethanol is called spooling. Precipitate करते हैं और उसको बिल्कुल आराम से ऐसे खींच के निकाल लेते हैं, जो अभी अभी आपने डायग्राम में देखा था। कंप्लीट है ना, स्पूलिंग इन्वॉल्व्स है ना, स्पूलिंग, स्पूलिंग इज, स्पूलिंग इज करके क्वेश्चन आएगा, ये उसका आंसर है जिस ऑप्शन में ऐसा लिखा रहेगा। आ गई मेरी बात समझ में कमांडोज। फिर restriction enzyme digestion by incubating purified DNA molecule, restriction enzyme. फिर उसको क्या करते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का इस्तेमाल करके उसको प्रॉपर बफर में प्यूरिफाइड में तोड़ा जाता है। अगारोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से हम उसको सेपरेट कर लेते हैं जो डाइजेस्टेड, अ, फ्रेगमेंट्स ऑफ डीएनए, क्योंकि कभी-कभी अनडाइजेस्टेड भी रह जाता है और डाइजेस्ट भी पूरी तरह नहीं हुआ है, इसलिए प्रोग्रेशन जरूरी है बैंड पैटर्न से। DNA is negatively charged molecule moves towards the positive electrode anode, बिल्कुल सही बात है। अब आप ध्यान से देखिए, F DNA, F DNA plus vector DNA recombinant DNA, correct.
फिर आता ये बात कि जो हमें डीएनए मिला उसको जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस लगा लिया, फिर हमने निकाल लिया उसको अलग। अब एक ही कॉपी मिली, उसकी मल्टीपल कॉपीज, बहुत सारी कॉपीज तैयार करना है कम समय के अंदर, विद इन अ डे, 2 से 4 घंटे के अंदर। Yes, that gene amplification in vitro laboratory condition, in vitro condition में तेजी के साथ, उसको हम कहते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। कैरी मुलिस ने इसको पूरा जो है डिजाइन किया था, इस मशीन को, इस टेक्निक को, multiple copies of the gene, जो भी डीएनए जीन ऑफ इंटरेस्ट है इन विट्रो कंडीशन में। और उसके कितने स्टेप्स होते हैं? 3 स्टेप्स, डीनेचुरेशन, अनीलिंग, एक्सटेंशन। तीनों अलग-अलग टेम्परेचर पे परफॉर्म होते हैं। 3 step, denaturation, annealing, annealing and, and finally extension यानी पॉलीमराइजेशन। अब उसमें रिएक्शन मिक्सचर जो मिलाते हैं, यस कमांडोस, ऐसे करके छोटे-छोटे माइक्रोट्यूब्स होते हैं, उसके अंदर लोड किया जाता है ऐसे एक एक ये जो ट्यूब्स होते हैं इस तरह से, उनके अंदर डीएनए सैंपल बफर रहता है, ठीक है, बफर रहता है, डीएनटीपीस, अलग-अलग एटीपीस है ना, जीटीपीसी, सीटीपी, ये सब रहते हैं, डीएनटीपीस, मैग्नीशियम आयन और टैक पॉलीमरेज, थर्मोस्टेबल डीएनए पॉलीमरेज जो कि Thermus aquaticus bacteria, archaic bacteria से हमने उसको डिराइव किया, वो इस मिक्सचर, रिएक्शन मिक्सचर में मौजूद होता है, क्योंकि यही एक्सटेंशन पॉलीमराइजेशन के लिए जिम्मेदार होता है, कॉपी बनाने के लिए, रेप्लिकेशन। एंड फाइनली मशीन को थर्मल साइक्लर कहते हैं। तो पीसीआर मशीन, पीसीआर टेक्निक में जो रिएक्शन मिक्सचर होता है उसमें ये सब चीजें होती हैं और मशीन को हम थर्मल साइक्लर कहते हैं, क्योंकि 3 मिनट, एक साइकिल 3 मिनट, 1 मिनट डीनेचुरेशन, 1 मिनट एनीलिंग और 1 मिनट, इस तरह से जो है टेम्परेचर चेंज कर करके साइक्लिक कितने राउंड्स चला सकते हैं, कितने साइकिल्स, उतने ज्यादा कॉपीज मिलेंगे। क्लियर? इस बात का ध्यान रखें पीसीआर। तो ये 3 स्टेप्स हैं, डीनेचुरेशन, अनीलिंग एंड एक्सटेंशन। और प्राइमर्स, कमांडोज ध्यान रखिएगा क्या ऐड करते हैं, प्राइमर्स ऐड करते हैं, साथ में प्राइमर्स भी ऐड करते हैं। What are primers? Primers क्या होते हैं? Yes commandos, what are primers? Short oligonucleotide sequence, ठीक है, जो कि एनीलिंग स्टेप के दौरान, किस स्टेप के दौरान, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, प्राइमर्स, और वो 3 डैश एंड पे अटैच होते हैं। किस डैश पे? 3 डैश एंड, जिससे इनकमिंग डीएनटीपी, इनकमिंग डीएनटीपी कहां ऐड करते हैं, जिससे कि इन, है ना, हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है वहां पर जो है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड करने के लिए, इसलिए प्राइमर्स हमेशा किस एंड पे जुड़ते हैं, 3 डैश एंड। और रेप्लिकेशन किस डायरेक्शन में होता है, 5 डैश 3 डैश, 5 डैश 3 डैश। आ गई मेरी बात समझ में? ये annealing step 40 degree Celsius, 90 degree पे डीनेचुरेशन और 70 डिग्री पे, है ना, ये अलग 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 टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस उस मशीन की खासियत है, एक एक मिनट के लिए चेंज आता जाता है। This is PCR, denaturation, annealing and extension.
RDNA bearing gene resistance to antibiotic ampicillin transferred into the E coli. E coli जिसके पास कोई एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस नहीं था, उसके अंदर हमने एक ऐसा आरडीएनए एंटर कर दिया जिसमें एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन मौजूद था। Clear? That's the concept. तो फिर हम्म host cell transformed into ampicillin resistant, जो होस्ट सेल ई कोलाई है एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट बन चुका है, spread transformed into agar plates containing ampicillin, जिसमें एम्पीसिलिन है, अब उसके पास भी एम्पीसिलिन है, ओनली ट्रांसफॉर्मेंट ई कोलाई ट्रांसफॉर्मेंट है, उसके अंदर एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन मौजूद है, वही ग्रो करेगा, बाकी जो नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है जिनमें वो नहीं गया वो डाई, वो खत्म हो जाएंगे, इसलिए ampicillin resistant. What is the definition of selectable marker? क्यों ampicillin resistant gene selectable marker है? That's the question. इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। आ गई मेरी बात समझ में commandos, every one of you clear एकदम अच्छे से। नेक्स्ट, रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजीज, ध्यान से देखिए question number 66, recombinant technologies aim to produce a desirable, aim to produce a desirable protein. Recombinant technology का एक डिजायरेबल प्रोटीन बनाना और उस प्रोटीन को ही हासिल करना, ठीक है। तो need recombinant DNA to be expressed under suitable appropriate condition. तो कैसे तय हो जो हेटेरोलोगस होस्ट है जो तैयार है लेकिन वो एक सुटेबल कंडीशन में वो बना सके हमारा product of interest, gene of interest अपने आप को एक्सप्रेस कर सके, ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा एम है। तो any protein encoding gene expressed in heterologous host, heterologous शब्द का मतलब होता है एक होस्ट जिसके जेनेटिक कंपोजिशन में कुछ तो अंतर आया है हमारे जेनेटिक मैनिपुलेशन के कारण, इंजीनियरिंग के कारण, इसलिए उसको हेटेरोलोगस होस्ट कहते हैं। अंडरस्टूड? ठीक है। तो तब उस और हेटेरोलोगस होस्ट अब जो प्रोटीन बनाएगा जो उससे पहले नहीं बनाता था, क्यों? क्योंकि वो उसका जेनेटिक प्रॉपर्टी नहीं था, वो तो इंसान के वजह से उसके अंदर आया, हमारे मैनिपुलेशन, हमारी मैनिपुलेशन से उसमें एबिलिटी आई, इसलिए उसको रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन कहते हैं। अंडरस्टूड कमांडोज? क्योंकि वो अपने नेचुरल सोर्स एनिमल बॉडी से हटकर अब हमारे डिजायर्ड ऑर्गेनिज्म में बन रहा है, जो कि हम उससे करवा रहे हैं। That is the concept of heterologous host, और उससे ही मिलेगा हमें हमारा रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन। ओके, तो सेल्स, जो भी सेल्स होते हैं होस्ट के, वो harbouring cloned genes of interest, उनको ग्रो करने के लिए पहले small scale pilot project small scale conduct किया था लेबोरेटरी में, है ना, जिससे कि पैरामीटर्स, ये एक बहुत ही फंडामेंटल क्वेश्चन है, लार्ज स्केल प्रोडक्शन से पायलट स्मॉल स्केल प्रोडक्शन करना जरूरी इसलिए है जिससे कि वो कल्चरिंग सेल कैसे, किस मीडियम, कितने पीएच, कितने टेम्परेचर, कौन से एंजाइम के प्रेजेंस और किस तरह के न्यूट्रिएंट, ये सारे पैरामीटर्स हम फिक्स कर सके। Cultures used for extracting the desirable, then purified by using different separation technique. पहले लेबोरेटरी में स्मॉल स्केल पे ये सब कर लेते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंगली कैलिब्रेट करके बड़े लेवल पे प्रोडक्शन करने के लिए लार्ज वेजल बायोरिएक्टर्स डिजाइन करते हैं, विच आर वेल, जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से कंट्रोल्ड कंडीशंस में काम करने के लिए इक्विप्ड, लैस होते हैं। उसमें पीएच कंट्रोल, प्रेशर कंट्रोल है ना, एरेशन, इनलेट आउटलेट रहता है, अलग अलग तरह एजिटेटर होता है जिससे मीडियम यूनिफॉर्मली घुमाया जा सके और न्यूट्रिएंट्स पूरी तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो सके। यस कमांडोज, यही बात लिखा है, continuous culture system, small scale के पास लार्ज स्केल। क्या फायदा होता है कंटिन्यूअस कल्चर का लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए? क्यों? क्योंकि वो इस तरह से डिजाइंड है जिससे कि जो मीडियम ऑफ यूज आसानी से ड्रेन आउट, एक तरफ से यूज्ड मीडियम ड्रेन आउट करे और फ्रेश मीडियम जोड़ सके। ये होता है कंटिन्यूअस का मतलब। और इससे जो रिस्पेक्टिव हमारा होस्ट सेल है वो हमेशा अपने लॉग फेस में बना रहता है, क्योंकि उस लॉग फेस में उसको एम्पल एम्बियंस, वो सारे कंडीशंस मिल रहे होते हैं जिससे उसकी प्रोडक्ट वैल्यू, प्रोडक्ट बनाने की एफिशिएंसी सबसे बेहतरीन होती है। Okay commandos, yes, fresh medium is added to other to maintain the cells in their physiological most active state, exponential, exponential phase बनाए रखने का। देखिए कमांडोज, यही बात मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया। Cells in their physiological most log exponential phase. तो कंटिन्यूअस कल्चर का क्या फायदा है? और यही लार्ज स्केल बायोमास जिससे ज्यादा से ज्यादा डिजायर्ड प्रोटीन, मनोवांछित प्रोटीन प्रोडक्ट जो हमें उससे चाहिए वो क्वालिटी और क्वांटिटी के साथ मिलेगा, क्वालिटी एंड क्वांटिटी। इसलिए continuous culture system large scale production के लिए एक बेहतरीन तरीका है। अब देखिए इसमें जो बायोरिएक्टर्स हैं, वेजल्स, उसमें raw material biologically converted into specific product, individual enzyme etcetera, बिल्कुल सही बात है। और इसके लिए microbes, plant, animal, human cell, जो भी, जो भी अंदर प्रोसेस कर सकते हैं उसके अंदर। Clear? Yes, that's the large vessel called bioreactor. Bioreactor में प्रोवाइड ऑप्टिमल कंडीशंस। बायोरिएक्टर की क्या सबसे बड़ी खासियत होती है? वो सारे जरूरत के जो कंडीशंस होते हैं वो बेहतरीन तरीके से उपलब्ध कराते हैं desired product by providing optimum growth conditions, temperature, pH, substrate, salt, vitamins, oxygen. बिल्कुल सही बात है। यही सब तो है जो कि एक साथ एक समय में लगातार बनाए रखने की जरूरत होती है desired product gene of interest से लेने के लिए हमारा जीएमओ उसको है। यही तो चैप्टर के शुरू में कहा था, genetic modified organism genetic engine से बना तो दिया आपने, लेकिन उसके लिए जो एम्बियंस और जो कंडीशंस चाहिए वो भी हम उसको उपलब्ध कराए, तभी उससे हम फायदा ले सकते हैं। तो ये उसका एंड अप है इस तरह से बायोटेक्नोलॉजी में। The most commonly used bioreactors are stirring type.
दो तरह के डिस्कस्ड है, स्टिरड एंड स्पार्ज्ड, है ना। तो देखते हैं stirred tank reactor, cylindrical drum, facilitate mixing of reaction reactor content. जो भी रिएक्टर कंटेंट है उसको अच्छे से मिक्स, मिक्सअप करने में मदद करता है स्टिरर की तरह, जिससे चीजें जो है अच्छे से मिक्सअप होते रहे। The stirrer facilitate even mixing and oxygen availability throughout the bioreactor. पूरे हर हिस्से में ऑक्सीजन प्रॉपर पहुंच रहा है कि नहीं, सारा न्यूट्रिएंट प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है कि नहीं। बायोरिएक्टर में क्या-क्या होना चाहिए, क्वेश्चन ऐसे ही आएगा। अगला क्वेश्चन कमांडोस, अगला क्वेश्चन, बायोरिएक्टर पूरा एक किन चीजों की असेंबली किस चीज से लैस होना चाहिए? Agitator system, oxygen delivery system, foam control, झाग जमा हो जाता है फिर एक समय के बाद वो एरेशन प्रॉपर नहीं होने देगा, तो उसको समय समय पे हटाने के लिए टेम्परेचर प्रॉपर होना चाहिए, पीएच, सैंपलिंग पोर्ट, मतलब एक हिस्से से जो है प्रोडक्ट को निकाल निकाल के समय समय पे टेस्ट करते रहना कि उसकी केमिकल कंपोजिशन जैसा चाह रहे हैं वैसा आ रहा है कि नहीं, वो sampling port, so that small volume of the culture can be withdrawn periodically, थोड़ा थोड़ा निकालते हुए टेस्ट करते हैं उसकी क्वालिटी मेंटेन हो रही है कि नहीं। फाइनली ये पूरा जो बायोसिंथेटिक स्टेज कवर करने के बाद the product has to be subjected through, सही बात है, सब कुछ तैयार हो गया, अब उसको एक ऐसी प्रोसेसिंग से गुजरना जिसमें सीरीज इन्वॉल्व है, जिससे कि वो फिनिश्ड प्रोडक्ट की तरह पैकअप होके यूजर फ्रेंडली एक प्रॉपर पीरियड तक लोगों तक पहुंच सके, जिससे कि वो इस्तेमाल कर सके। Yes, that what we call downstream processing, marketing तक पहुंचाना। ये क्वेश्चन आ चुका है कमांडोज, ध्यान रखिएगा, जिसमें प्यूरिफिकेशन, फिनिश्ड प्रोडक्ट को प्यूरिफाई फॉर्म में, यूजेबल फॉर्म में, क्लियर, खराब ना हो जाए, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए क्वालिटी कंट्रोल कहते हैं इसको। Okay commandos, the product has to be formulated with, जो प्रोडक्ट है उसको एक सुटेबल प्रिजर्वेटिव, खाने पीने की चीज है उसकी एक्सपायरी रहती है, है ना, such formulation undergo thorough clinical trials. अगर ड्रग्स, ड्रग्स वगैरह है तो उसको क्लिनिकल ट्रायल से गुजरना पड़ता है कि लोगों में कुछ एडवर्स रिएक्शंस तो नहीं आ रहे हैं, आ रहे हैं तो कितना परसेंटेज आ रहा है और कितने हद तक आ रहा है, इन सबके बाद ही वो मार्केट में मार्केटिंग के लिए लॉन्च होगा और जो रिस्पेक्टिव कस्टमर क्लाइंट तक पहुंचेगा। यस, और strict quality control testing of the product, अलग-अलग इंडस्ट्री में ये सारे प्रोसेसेस अलग-अलग तरीके से अचीव किए जाते हैं। तो ओके कमांडोज, ये थे वो क्वेश्चंस के मेजर हिस्से जिस तरह से पूछा जा सकता है। एक एक कोना, एक एक लाइन आपके सामने रखा गया है 77 पॉइंट्स में। अब आगे, अब आप देखिए एक क्वेश्चन इनके कंपैरिजन में भी आ सकता है। जो स्पार्ज स्टीरर है उसमें सबसे बड़ा फायदा क्या है कि जो स्टीरर होता है उसमें छोटे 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 परफोरेशंस बने रहते हैं और बबल्स की तरह oxygen, oxygen bubbles, bubbles of oxygen dramatically वो सरफेस एरिया बढ़कर जो है पूरे जगह पहुंच जाता है। स्पार्ज, स्पार्ज स्टीरर का सबसे बड़ा फायदा है कि ऑक्सीजन डिलीवरी के लिए बेहतरीन है, उसके अंदर परफोरेशंस रहते हैं जिससे कि ऑक्सीजन अंदर एंटर करके उन, उन ओपनिंग्स, उन परफोरेशन से जो है बुलबुले की तरह निकलता है। यही बात यहां पर लिखा है, ऑक्सीजन ट्रांसफर एरिया को बढ़ा देता है। ये स्पार्स स्टिरर का जो है एडवांटेज है सिंपल स्टिरर टैंक के ऊपर, ये ध्यान रखिएगा commandos. Finally, do you know cloning vector should be minimum restriction sites, मैंने बता ही दिया है, बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि ज्यादा लोड नहीं कर सकते और एक से ज्यादा अगर रिकॉग्निशन साइट होगा, बाम एच वन एक से ज्यादा होगा, याद करिए, तो फिर वो तो पूरा ही वेक्टर कट जाएगा, दो जगह से टुकड़े हो जाएंगे, तो उसका इस्तेमाल ही नहीं हो सकता। इस तरह से आपको बताया गया। पायलट प्रोजेक्ट लेबोरेटरी में क्यों किया जाता है, क्यों करना जरूरी है, यह भी मैंने आपको बताया, क्योंकि जिससे सारे पैरामीटर्स, कंडीशंस, कितना टेम्परेचर, तब जाके लार्ज स्केल प्रोडक्शन बायोरिएक्टर में डिजाइन होता है। तो इस तरह की बातों के साथ डू यू नो के कुछ क्वेश्चन है। स्टिकी एंड किस बॉन्ड से आपस में लाइगेट करते हैं, hydrogen bonds, which sequence determine the initiation of replication, ori site, इस तरह के points. Gold tungsten coated DNA molecule किस टेक्निक में इस्तेमाल करते हैं जिससे कि DNA deliver used in which method, gene gun या बोलिस्टिक जीन गन मेथड जिसे हम कहते हैं। फिर ये डिफरेंसेस क्लोनिंग और पीसीआर में, स्पूलिंग और इल्यूशन में, सिंपल स्टिरर और स्पार्स स्टिरर में अभी अभी मैंने आपको डिफरेंसेस बताए। तो कमांडोज, ये है वो मोस्ट प्रोबेबल हॉटस्पॉट टॉपिक इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछने का, जिसे आपको ध्यान रखना है। ओके, तो इस उम्मीद के साथ मैं आप सबको जो है ऑल द बेस्ट ऑफर करता हूं और जो है आप अपनी तैयारी को समय समय पे डायरेक्शन इसी तरह से देते रहे। ईयर 2022 17 जुलाई आपका बहुत अच्छा बीते। 3 घंटे एग्जाम हॉल में आप अपने इस पूरे साल भर की तैयारी को एक अच्छे अंजाम तक पहुंचाएं, इस उम्मीद के साथ all the best, thank you.